राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है। नवोदय विद्यालयों की छठी कक्षा के विद्यार्थियों की योग्यता विस्तार हेतु वार्ता, रक्तदान।
स्कूल में आधी छुट्टी हुई, तुमने अपनी किताबें समेटी और दौड़ पड़े खेल के मैदान की ओर। इस कोशिश में कि तुम अपने साथियों से पहले पहुँच जाओ, तुमने कुछ ज़्यादा ही जल्दी मचाई और सीढ़ियों से उतरते हुए तुम्हारा पाँव फिसला और तुम लुढ़कते हुए नीचे आ गिरे। जब संभले तो देखा कि तुम्हारे घुटने पर गहरी चोट आई है, जिससे खून बह रहा है। तब तक बहुत से बच्चे इकट्ठा हो चुके थे। कोई तुम्हें ढाढ़स बंधाने लगा, कोई खून देखकर घबरा गया, तो कोई दौड़कर अध्यापिका को बुला लाया। अध्यापिका अपने साथ फर्स्ट एड का डिब्बा लाई थी। उन्होंने झटपट जख्म को साफ किया और दवा लगाकर पट्टी कर दी। लेकिन चोट गहरी थी, इसलिए तुम्हें तुरंत दवाखाने ले जाया गया। वहाँ डॉक्टर ने चोट देखने के बाद बताया कि टांके लगाने पड़ेंगे। उसके बाद जो तकलीफ हुई वो तुम भी जानते हो। तुम सोचते रहे कि टांके न लगते तो क्या फर्क पड़ता, थोड़ा बहुत खून ही तो बहता। लेकिन दोस्त, ये न भूलो कि खून की एक-एक बूंद कीमती होती है। ज्यादा खून बहने से हमारा शरीर कमजोर हो जाता है और जब खून की कमी शरीर से सहन नहीं होती तो बाहर से खून चढ़ाना पड़ता है। तुम्हारे साथ ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि टांके लग जाने से कुछ देर बाद खून बहना बंद हो गया था। लेकिन किसी सड़क दुर्घटना में बहुत सा खून बह जाने पर या शरीर का बहुत अधिक हिस्सा गंभीर रूप से जल जाने पर या किसी बड़े ऑपरेशन के बाद या ऑपरेशन से पहले अगर रोगी में खून की कमी हो या फिर कुछ विशेष रोगों में बाहर से खून चढ़ाने की जरूरत पड़ती है। अब सवाल ये उठता है कि क्या खून की कमी को खून से ही पूरा किया जा सकता है? क्या खून की कमी को पानी या किसी अन्य द्रव से पूरा नहीं किया जा सकता? इस सवाल का जवाब देने के लिए हमें खून की बनावट को समझना होगा।
दरअसल हमारा खून पानी की तरह का कोई सरल द्रव नहीं है। वो कुछ-कुछ जलजीरे या आम के पन्ने की तरह का एक द्रव प्रधान व हल्का गाढ़ा सम्मिश्रण है, जिसमें कुछ घुलनशील और कुछ अघुलनशील चीजें एक साथ मौजूद रहती हैं। हमारे खून में एक मुख्य हिस्सा जीव द्रव्य का होता है, जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं। प्लाज्मा जीवन का आधार है और एक हल्का गाढ़ा तरल है। इसमें पानी के अतिरिक्त लवणों और प्रोटीन की भी निश्चित मात्रा होती है। लेकिन खून सिर्फ प्लाज्मा ही नहीं है। जो चीज खून को प्लाज्मा से भिन्न बनाती है, वो है खून में कुछ जीवित कणों की मौजूदगी, जिन्हें हम रक्तकण कहते हैं। जब प्लाज्मा में ये रक्तकण मिलकर तैरने लगते हैं तो वो प्लाज्मा न रहकर खून बन जाता है। रक्तकण तीन प्रकार के होते हैं। लाल रक्तकण, जो शरीर के हर कोने में ऑक्सीजन पहुँचाने का काम करते हैं। श्वेत रक्तकण, जो पहरेदारी और रोगाणुओं से लड़ने का काम करते हैं। और प्लेटलेट्स, जो खून बहने के समय थक्का बनने की प्रक्रिया में मदद करते हैं। अब इस बात को समझा जा सकता है कि खून की कमी को पानी या अन्य किसी द्रव से पूरा नहीं किया जा सकता। मजबूरी में तात्कालिक तौर पर पानी में आवश्यक लवण व शक्कर घोलकर उसे प्लाज्मा जैसा बनाने की और उससे खून की कमी को पूरा करने की कोशिश की जा सकती है। लेकिन खून की कमी को पूरा करने के लिए खून से बेहतर और कोई चीज नहीं है। परंतु बात यहीं खत्म नहीं हो जाती। ऐसा नहीं कि किसी भी आदमी का खून किसी भी दूसरे आदमी में चढ़ाया जा सकता है। जैसे हर आदमी का व्यक्तित्व अलग होता है, उसी तरह उसका खून भी अलग होता है। अब तुम कहोगे कि जब एक व्यक्ति का खून दूसरे से मिलता ही नहीं, तो एक व्यक्ति का खून दूसरे को कैसे चढ़ाया जा सकता है? तुम्हारा सवाल अपनी जगह सही है, लेकिन चिकित्सा विज्ञान ने इसका भी हल दे रखा है। रक्तदान की दृष्टि से खून को आठ ग्रुपों में बांटा गया है। A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative, O positive और ओ नेगेटिव। ओ प्रकार का खून सबसे ज्यादा पाया जाता है और ए बी प्रकार का खून सबसे कम।
चिकित्सा विज्ञान ने भले ही Blood ग्रुप बनाकर काम आसान कर दिया हो, फिर भी ये तो ज़रूरी नहीं कि जब किसी मरीज़ को खून चढ़ाने की ज़रूरत पड़े तो कोई और व्यक्ति रक्तदान के लिए उपलब्ध हो। और यदि हो भी तो कोई ज़रूरी नहीं कि उसका Blood ग्रुप मरीज़ के Blood ग्रुप से मिलता हो। इसलिए अस्पतालों में ऐसे विभाग की ज़रूरत पड़ती है जहाँ हर ग्रुप का खून बोतलों में सुरक्षित रखा हो। इसी को Blood बैंक कहते हैं। जैसे ज़रूरत पड़ने पर हम अपने बैंक से पैसा निकाल सकते हैं, उसी तरह ज़रूरत पड़ने पर Blood बैंक से हर प्रकार का खून लिया जा सकता है। Blood बैंक बड़े-बड़े अस्पतालों में तो होते ही हैं, अलग संस्थाओं के रूप में भी काम करते हैं। तुम सोच रहे होगे कि अब तो काम आसान हो गया, जब ज़रूरत पड़े Blood बैंक से खून लिया जा सकता है। हाँ, लेकिन तुमने ये नहीं सोचा कि Blood बैंक में इतना खून आता कहाँ से है। अरे भाई, जब खून जमा किया जाएगा तभी तो लिया जा सकेगा। Blood बैंक में खून का उत्पादन तो होता नहीं, तो खून जमा कैसे होता है? खून जमा होता है रक्तदान करने वालों की सहायता से। रक्तदाता दो प्रकार के होते हैं, एक तो वो जो स्वेच्छा से रक्तदान करते हैं और दूसरे वो जो ये काम व्यवसाय के तौर पर करते हैं, यानी अपने खून के दाम लेते हैं। आमतौर पर रक्तदाता से एक बार में लगभग 300 मिलीलीटर खून लिया जाता है। हालाँकि इससे अधिक खून भी आसानी से निकाला जा सकता है और उसका शरीर पर कोई प्रतिकूल प्रभाव भी नहीं पड़ता। कई देशों में एक बार में 400 मिलीलीटर तक रक्तदान लिया जाता है। रक्तदाता के स्वास्थ्य की सामान्य जाँच करने के बाद उसे रक्तदान के लिए तैयार किया जाता है। उसे लिटाकर उसकी कोहनी के पीछे की तरफ़ यानी हाथ के बीच की शिरा से खून निकालकर पहले से तैयार कीटाणु रहित बोतलों में इकट्ठा किया जाता है। इन बोतलों में एक निश्चित मात्रा का रासायनिक घोल होता है जो बोतल में इकट्ठा होने वाले खून को थक्का बनने से रोकता है। खून को बोतलों में इकट्ठा करने के बाद उसके कुछ नमूने प्रयोगशाला में भेजे जाते हैं, ये जाँच करने के लिए कि कहीं रक्तदाता के खून में कोई ऐसे रोगाणु तो नहीं जो मरीज़ को नुकसान पहुँचा सके।
क्योंकि खून के ज़रिए भी कई प्रकार के रोग फैलते हैं, जैसे AIDS, hepatitis B, syphilis, malaria आदि। प्रयोगशाला में भेजे गए जिस नमूने में रोगाणुओं की उपस्थिति का पता चलता है, उस खून को नष्ट कर दिया जाता है और जो नमूना ठीक बताया जाता है, उस खून को Blood बैंक भेज दिया जाता है। वहाँ चार डिग्री सेल्सियस के नियत तापक्रम में इसे विशेष रेफ्रिजरेटर्स में रखा जाता है। लगभग तीन सप्ताह तक ये खून सुरक्षित रह सकता है। लेकिन अगर तीन सप्ताह में इस खून का उपयोग न हो पाए तो वो अनुपयोगी हो जाता है और उसे नष्ट कर दिया जाता है। तुम कहोगे, ये तो निरी बर्बादी है। लेकिन शायद तुम ये नहीं जानते कि हमारे खून में पाए जाने वाले रक्त कण कुछ हफ्तों के बाद स्वयं नष्ट हो जाते हैं और उनकी जगह नए रक्तकण बनते हैं। इसलिए अगर हमने रक्तदान न किया होता तो भी ये रक्तकण तो ज़्यादा दिन हमारे साथ रहने वाले नहीं थे। अक्सर पूछा जाता है कि रक्तदान का रक्तदाता के शरीर या स्वास्थ्य पर कोई प्रतिकूल प्रभाव तो नहीं पड़ता। दरअसल अगर कोई व्यक्ति हर छह महीने बाद 300 मिलीलीटर खून दान करता रहे तो भी उसके शरीर पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता। स्वस्थ रक्तदाता सालों तक रक्तदान करते रहते हैं। अब तुम ये भी जानना चाहोगे कि रक्तदाता को रक्तदान से क्या लाभ होता है। तो पहला फ़ायदा तो उसे ये होता है कि रक्तदान के एक वर्ष के भीतर वो उस Blood बैंक से अपने Blood ग्रुप का 300 मिलीलीटर खून ले सकता है। और दूसरा ये कि रक्तदान के तीन हफ्तों के भीतर अगर ज़रूरत पड़े तो वो स्वयं अपना दिया खून वापस ले सकता है। लेकिन दोस्तों, सच पूछो तो दान करते समय लाभ हानि आंकना ठीक नहीं है। इससे दान की भावना नष्ट हो जाती है। हमारी संस्कृति में इस भावना को बड़े सम्मान की दृष्टि से देखा गया है। जिसके पास जो भी वस्तु उसकी आवश्यकता से अधिक हो, उसे दान करना उसका कर्तव्य है, जिससे औरों की आवश्यकता पूरी हो सके। तभी तो एक स्वस्थ समाज का निर्माण होगा। अपने लिए तो सभी जीते हैं। अगर दूसरों के जीवन में हमारा कुछ योगदान हो तो उसका सुख कुछ अलग ही होगा।
रक्तदान, अभी आपने ये वार्ता सुनी। लेखक थे डॉक्टर संजय चतुर्वेदी। विषय संयोजन ममता गुप्ता, वाचिका वीना होरा, ध्वन्यांकन राजेंद्र प्रसाद, प्रस्तुति सहयोग संजय कुमार और प्रस्तुतकर्ता अजित होरो।